Hello everyone, welcome to Botany Optional channel for UPSC examination. Friends, आज के इस वीडियो lecture में हम देखने वाले हैं Prokaryotic Cell. बायोलॉजिकल किंगडम में वह दो टाइप्स के सेल देखने को हमें मिलते हैं। First is eukaryotic cell and second is prokaryotic cell. तो जो Prokaryotic Cell होती है वो कैसी होती है, उसमें कौन-कौन से ऑर्गेनल्स होते हैं, ऑर्गेनल्स कैसे फंक्शन करते हैं और ये सिंगल सेल, ये जो most of the time single cell होती है वो कैसे सर्वाइव करती है, इस, इसके बारे में पूरा lecture आज हम कंडक्ट करने वाले हैं। तो UPSC mains examination point of view answering कैसी होनी चाहिए, उसके बाद ये जो आंसर्स होते हैं उसमें कौन-कौन से पॉइंट क्रिटिकल होते हैं और किस तरह से आंसर लिखा जाता है, इसके बारे में भी सब कुछ हम डिटेल में बात करेंगे। सो, इससे पहले कि वीडियो lecture हम शुरू करें, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, जो Botany Optional चैनल के नाम से ही है, Botany Optional for UPSC examination के नाम से। वहाँ आपको रेगुलरली वीडियो के जो है वो लिंक्स मिल जाएंगे, क्योंकि YouTube most of the times आपको जो है वीडियो के नोटिफिकेशन नहीं भेजता है, इसीलिए ये टेलीग्राम चैनल के थ्रू आपके पास भेजे जाते हैं। उसके साथ साथ कुछ रेगुलरली वहाँ पे नोट्स के फॉर्म में अपडेट किए जाते हैं जो आपको मिलते रहेंगे। ऑलराइट, तो मेक श्योर कि आप वो टेलीग्राम चैनल जो है वो ज्वाइन कीजिए, ठीक है। तो चलिए Prokaryotic Cell के बारे में डिटेल में पढ़ते हैं। Now see, the prokaryotic cells are represented by the bacteria, then the blue-green algae, mycoplasma and the Pleuro Pneumonia like organism. अगर आप एग्जांपल के तौर पे अगर सोचते हो कि Prokaryotic Cells के को रिप्रेजेंट करने वाले कौन-कौन से ऑर्गेनिज्म होते हैं, तो bacteria हो गए, blue-green algae हो गए, या फिर mycoplasma हो गए, या फिर PPLO जैसे ऑर्गेनिज्म है, ये सब कुछ प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में आते हैं। और आपने देखा है कि मोस्ट ऑफ द टाइम ये जो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो यूनिसेलुलर होते हैं। ओके, यूनिसेलुलर जो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो prokaryotes के अंडर आते हैं, जैसे bacteria हो गया, blue-green algae है, mycoplasma है या फिर PPLO है। While the higher organism which contains the multicellular, which are multicellular organism, ये सारे मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो है वो यूकैरियोट्स में आते हैं। ओके, सो जो एग्जांपल्स है Prokaryotic Cell के, that can be considered as bacteria, blue green algae, mycoplasma and PPLO like organism. Okay, now see, the prokaryotic cells is like one room kitchen, uh, one room cabin in which the eating, sleeping and watching TV occur at the same room. देखिए, अगर आप इसको केयरफुली ऑब्जर्व करोगे इस Prokaryotic Cell को, तो इस Prokaryotic Cell में आपको कंपार्टमेंट कहीं पे देखने को नहीं मिलेंगे। ओके, इसका मतलब क्या है कि कंपार्टमेंटलाइजेशन इस सेल का नहीं हुआ है, यहाँ पे कोई कंपार्टमेंट नहीं है। अगर आप देखो कि ये पूरा सेल बस एक रूम की तरह ही है, बस एक रूम है, वहीं पे सारा वर्क चल रहा है। cytoplasm भी यहीं पे है, डीएनए भी cytoplasm में ही है, राइबोसोम जो है वो भी cytoplasm में है, Plasma membrane का कंटेंट भी cytoplasm से ही है, तो यहाँ सेपरेट कुछ नहीं है। अब ऐसा क्यों कहा जा रहा है, इस पॉइंट का क्या इंपॉर्टेंस है? देखिए, जो यूकैरियोटिक सेल होते हैं, यूकैरियोटिक सेल में फॉर एग्जांपल ये यूकैरियोटिक सेल है, तो यूकैरियोटिक सेल में यहाँ nucleus होता है और nucleus के अंदर जो कुछ होता है वो cytoplasm के कॉन्टेक्ट में नहीं आता है। ओके, उसी तरह से जो अदर ऑर्गेनल है वो भी मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल होने की वजह से वहां पे कंपार्टमेंट बन गए हैं। ओके, तो कंपार्टमेंटलाइजेशन हमें यूकैरियोटिक सेल में अच्छा खासा देखने को मिलता है, लेकिन वही अगर हम Prokaryotic Cell की बात करें, जैसे यहाँ आप देख पा रहे हो, इस Prokaryotic Cell में कोई कंपार्टमेंट नहीं है, कोई कंपार्टमेंट ना होने की वजह से ऐसा लगता है कि ये बस एक सिंगल रूम की तरह है, बस एक रूम है जहाँ पे सारे फंक्शंस एक ही जगह पे हो रहे हैं, चाहे वो केमिकल रिएक्शंस हो cytoplasm में होने वाली, चाहे वो डीएनए रेप्लिकेशन हो, चाहे वो सेल रेप्लिकेशन हो, चाहे वो प्रोटीन सिंथेसिस हो, सारी प्रोसेस जो है वो एक ही रूम में चल रही है। वहाँ सेपरेट रूम्स नहीं है या फिर सेपरेट कंपार्टमेंट्स नहीं है अलग अलग वहाँ पे प्रोसेसेस करने के लिए। जैसे यूकैरियोटिक सेल में होता है कि फोटोसिंथेसिस जो होता है वो क्लोरोप्लास्ट में होता है, उसके बाद जो रेस्पिरेशन जो होता है वो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, उसके बाद जो सब कुछ सेल का स्टोरेज होता है वो वैक्यूल्स में प्रेजेंट होता है। तो ये सब कुछ कंपार्टमेंटलाइजेशन हमें देखने को मिलता है यूकैरियोटिक सेल में। लेकिन prokaryotic cells on the other hand they have only single room, जहां पे सारी लाइफ प्रोसेसेस, सारी रिएक्शन जो है वो एक ही जगह पे हो रही है। दैट इज वाई हम कहते हैं कि जो Prokaryotic Cell होती है ये बड़ी सिंपल सेल होती है और ये जो यूकैरियोटिक सेल होती है उसके कंपैरिजन में सिंपल है और यूकैरियोटिक सेल ज्यादा कॉम्प्लेक्स है, right. Okay, they are generally smaller and multiply more rapidly than the eukaryotic cell. देखिए यूकैरियोटिक सेल और Prokaryotic Cell में क्या फर्क है कि जो जनरली जो यूकैरियोटिक सेल होती है वो लार्ज होती है साइज में, लेकिन जो Prokaryotic Cell होती है वो स्मॉल होती है साइज में, लेकिन जो Prokaryotic Cell होती है वो रैपिडली डिवाइड होती है। ओके, मतलब उसका डिवाइडेशन टाइम बहुत कम है, बहुत जल्दी वो रैपिडली डिवाइड हो जाती है। वही यूकैरियोटिक सेल में वो ज्यादा टाइम लेती है डिवाइड होने में। तो जनरली जो प्रोकैरियोटिक के सेल होते हैं वो स्मॉलर होते हैं as compare to eukaryotic cell, और Prokaryotic Cell जो है वो रैपिडली डिवाइड होते हैं as comparison to the eukaryotic cell. Then see, they may vary greatly in shape and size. There are four basic shapes bacteria have. The first is bacillus, that is rod like. देखिए bacteria में जो होते हैं फोर बेसिक टाइप्स के शेप्स देखे जाते हैं। ये जो चार शेप्स है bacteria के यहाँ पे दिखाई गए हैं। देखिए जो जो bacillus bacteria है उसका rod like शेप होता है। देखिए जैसे यहाँ पे ये bacillus का bacteria है और उसका शेप जो है वो rod like है। Then there is a coccus bacteria which is spherical in shape. यहाँ पे देखिए आप coccus का bacteria आपको दिख रहा होगा और ये spherical शेप है इसका। vibrio जो होता है वो कॉमा लाइक होता है। This is the vibrio which is a comma like shape, and then there is a spirillum which is a spiral like shape. तो यहाँ पे आप spirillum देख रहे हो, ये कैसा spiral की तरह शेप होता है। तो जो bacteria होते हैं या फिर जो यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं जिसमें bacteria एक मेजर ग्रुप है, इस bacteria में चार डिफरेंट टाइप्स के, फोर डिफरेंट टाइप्स के शेप्स हमें देखने को मिलते हैं। जो पहला शेप है वो bacillus का है, जैसे वो rod like शेप है। दूसरा जो coccus का है वो spherical spherical शेप है। उसके बाद जो थर्ड vibrio है it's a comma shape, right. और उसके बाद जो spirillum है वो spiral शेप का होता है। तो शेप में वेरी करते हैं। ये जो प्रोकैरियोटिक सेल्स में जो bacteria आते हैं ये सेल वो शेप में लार्जली वेरी करते हैं और bacillus, coccus, vibrio और spirillum चार डिफरेंट टाइप्स के शेप दिखाते हैं, like rod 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 shape, spherical shape, comma shape and the spiral shape. Alright. And the organization of the prokaryotic cells is fundamentally similar even through the prokaryotic cells exhibit the wide variety of shapes and functions. देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात यह है कि शेप कोई भी हो, ओके, लेकिन जो बेसिक है, मतलब चाहे वो bacillus हो, चाहे वो vibrio हो, आ, कोई भी हो, कोई भी bacteria हो या फिर कोई भी Prokaryotic Cell हो, उसका जो बेसिक जो फंडामेंटल जो स्ट्रक्चर है वो सेम ही है, मतलब सब में वहाँ पे प्लाज्मिड, वहाँ पे मेजोरिटी ऑफ द टाइम वहाँ पे आप प्लाज्मिड मिलेगा, जो मोटाइल होंगे उसमें फ्लैजेलम मिलेगा, वहाँ पे सिंगल रूम जैसी कंडीशन होगी, वहाँ पे naked DNA होगा, मतलब जो बेसिक, अ, फंडामेंटल फीचर है सारे Prokaryotic Cell का वो एक जैसा ही है। ओके, लेकिन शेप और फंक्शन डिफरेंट हो सकता है, लेकिन बेसिक जो उसका स्ट्रक्चर है सारे Prokaryotic Cell का वो नियरली एक जैसा है। ये जो सारे prokaryotes होते हैं, all prokaryotes has the cell wall surrounding the cell membrane except the plasma mycoplasma. देखिए जितने भी प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है, इन प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में Cell wall प्रेजेंट होती है। देखिए Cell wall की जब भी हम बात करते हैं तो हमने पहले देखा है कि Cell wall जो होती है वो प्लांट सेल में प्रेजेंट होती है, उसके बाद हमने बोला था कि वो फंगाई में भी प्रेजेंट होती है, उसके बाद आज हम बोल रहे हैं कि वो bacteria में जैसे prokaryotes में भी वो क्या होती है, प्रेजेंट होती है। तो लार्जली सिर्फ एनिमल ही ऐसा ग्रुप है कि जहां पे Cell wall एब्सेंट होती है। ऑलराइट, तो ये आपको याद रखना है। तो prokaryotes में एक अच्छी खासी Cell wall होती है जो Plasma membrane के बाहर से होती है। मतलब अगर ये Bacterial Cell है और अंदर से ये Plasma membrane है तो बाहर से एक और लेयर होती है, it's called the cell wall. तो वो Cell wall से सराउंडेड रहती है और ये Cell wall जो होती है मेजोरिटी ऑफ द टाइम वो पेप्टिडोग्लाइकॉन से बनी होती है। ओके, तो आपको याद रखना है वो पेप्टिडोग्लाइकॉन, अ, से बनी है और ये Cell wall जो है वो Plasma membrane को क्या करती है, सराउंड करती है Plasma membrane को। ओके, और ये जो, लेकिन इस बात के लिए एक एक्सेप्शन है। देखिए जैसे mycoplasma which is the smallest cell, पिछले लेक्चर में हमने देखा था mycoplasma जो सबसे स्मॉलेस्ट सेल है आज के लिविंग वर्ल्ड में, इस माइको, ये mycoplasma प्रोकैरियोट होने के बावजूद इसमें जो Cell wall है वो एब्सेंट होती है। तो ये एक्सेप्शन है ओके prokaryotes में कि mycoplasma जो बिलोंग करता है प्रोकैरियोटिक सेल्स को, प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म को, उसमें Cell wall जो होती है वो क्या होती है, एब्सेंट होती है। अब Cell wall एब्सेंट होने के कारण ये एक्सेप्शन माना जाएगा क्योंकि बाकी जो prokaryotes है उसमें एक अच्छी खासी Cell wall हमें क्या है देखने को मिलती है। Alright, the fluid, uh, matrix, uh, filling the cell is the cytoplasm and there is a no well defined nucleus. देखिए यहाँ पे जो फ्लूइड होता है अंदर, uh, सेमी फ्लूइड होता है, ये इस फ्लूइड को बोला जाता है cytoplasm. ओके, यहाँ पे जैसे आप लेबल देख पा रहे हो यहाँ पे cytoplasm ही प्रेजेंट होता है एंड cytoplasm prokaryotes और यूकैरियोट्स दोनों में होता है। तो cytoplasm जो है वो कॉमन फीचर है बहुत prokaryotes का और यूकैरियोट्स का। तो फ्लूइड लाइक cytoplasm है और cytoplasm के ठीक बीच में यहाँ पे आपको डीएनए दिख रहा होगा। ओके, और nucleus जैसा स्ट्रक्चर हमें ये बीच में दिखाई देता है, लेकिन ये nucleus जैसा स्ट्रक्चर है लेकिन nucleus नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो है वो nuclear membrane जो होती है वो एब्सेंट होती है। तो nuclear membrane एब्सेंट होने के कारण वहां पे ट्रू nucleus प्रेजेंट नहीं है। ओके, तो nuclear membrane ना होने की वजह से वहाँ ट्रू nucleus नहीं है, लेकिन इन प्लेस वहां पे एक अंडर डेवलप स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलता है। जैसे यहाँ पे आपको डीएनए देखने को मिल रहा है which is naked DNA and that place is called as the nucleoid. तो ऐसे कंडीशन में उसको क्या बोला जाता है, न्यूक्लियोइड बोला जाता है। तो यहाँ पे naked DNA होता है और डीएनए सीधे सीधे फ्लोट करता है cytoplasm में ही, मतलब डीएनए का कॉन्टैक्ट सीधे cytoplasm के साथ होता है। तो cytoplasm में naked DNA पड़ा रहता है और उसको सराउंड करने वाली nuclear membrane वहां पे प्रेजेंट नहीं है जैसी वो यूकैरियोट में प्रेजेंट होती है। ऑलराइट, Now see, uh, genetic material is basically naked. जैसे अभी हमने बात की कि यहाँ पे naked genetic material होता है, जो भी डीएनए होता है वो कैसा होता है, naked होता है, क्योंकि वहाँ पे सराउंडिंग कोई सेलुलर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है। जैसे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन वहाँ ना होने की वजह से ये सब कुछ जो वहाँ पे प्रेजेंट होता है genetic material in the form of DNA, ये सब कुछ naked ही होता है और वो cytoplasm के सीधे कॉन्टेक्ट में होता है। जैसे पिछले स्लाइड में हमने बात की कि ऐसे वन रूम की तरह लगता है जहाँ पे कोई कंपार्टमेंट नहीं है। See, in addition to the main uh, genomic DNA, that is single chromosome circular DNA, many bacteria have the small circular DNA outside the genomic DNA. This smaller DNA were called as plasmids. देखिए Bacterial Cell में मेन uh, एक genomic DNA तो होता ही है, ओके, जो naked होता है और cytoplasm में पड़ा हुआ होता है, ओके, तो ये मेन जो genomic DNA ये होता ही है, उसके साथ साथ एक और डीएनए होता है which is the small circular extra chromosomal DNA. और उसको एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ये जो मेन डीएनए है, मेन डीएनए छोड़ के एक एक्स्ट्रा डीएनए है, ओके, वो मेन क्रोमोसोमल डीएनए छोड़ के एक एक्स्ट्रा क्रोमो क्रोमोसोमल डीएनए यहाँ पे क्या है देखने को हमें मिलता है, और उस एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए को बोलते हैं Plasmids. ओके, तो ये कैरेक्टरिस्टिक है Bacterial Cell का कि कुछ bacteria में Plasmids हमें देखने को मिलती है, और ये भी एक सिंगल सर्कुलर डीएनए ही है। प्लाज्मिड क्या है, it's a single circular DNA. Okay, ये भी सर्कुलर डीएनए होते हैं, और जैसे आप जानते ही हो कि अगर कहीं पे डीएनए होता है तो डीएनए का मतलब होता है कि उसमें जीन्स होते हैं। ओके, डीएनए ही क्या बनाते हैं, जीन्स वहां पे बनाते हैं, और यही जीन्स बाद में ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन होकर वहां पे क्या बनाते हैं, प्रोटीन्स बनाते हैं, जो सारे लाइफ प्रोसेसेस के लिए क्या होता है, इसेंशियल होता है। तो यहाँ इस पॉइंट का मीनिंग ये है कि यहाँ पे जो मेन genomic DNA है वो मेन genomic DNA छोड़ के वहां पे एक एक्स्ट्रा डीएनए है, that DNA is called as the plasmid DNA. तो आप ये, ये जो प्लाज्मिड डीएनए है जरूर उसके पास जीन्स भी होंगे, तो वो कुछ ना कुछ एक्टिविटी वहां पे दिखाता होगा। देखिए, the plasmid DNA confers the unique uh, phenotypic characters to such a bacteria, that is one of such a character is the resistance to the antibiotics. देखिए ये जो डीएनए होता है, ये, ये जो डीएनए जब एक्सप्रेस होता है तो वन ऑफ इट्स कैरेक्टर जो एक्सप्रेस करता है वो ये है कि वो रेजिस्टेंस दिखाता है टू द एंटीबायोटिक्स. देखिए ये bacteria को बचाने के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। देखिए जब भी कभी आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है और आप बीमार होते हो तो आप डॉक्टर के पास जाते हो, तो जब ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है तो डॉक्टर आपको क्या देते हैं, डॉक्टर आपको देते हैं एंटीबायोटिक। ओके, डॉक्टर आपको एंटीबायोटिक देते हैं, जिस वजह से ये एंटीबायोटिक क्या करते हैं, ये bacteria को किल करने का काम करते हैं आपकी बॉडी में। अब देखिए अगर इस bacteria को किल करना है तो इस bacteria की डेथ होगी, लेकिन इस bacteria के पास अगर प्लाज्मिड होगा तो वो खुद का सेल्फ डिफेंस कर सकता है। कैसे? अगर उसके पास प्लाज्मिड है तो उसके पास एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस के जीन्स होंगे, तो इस एंटीबायोटिक को रेजिस्ट करने के लिए उसके पास जीन्स होते हैं और इस एंटीबायोटिक्स का जीन्स का यूज करके वो उस एनवायरमेंट में खुद को बचा सकता है। तो यहाँ पे जो एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल सर्कुलर डीएनए है जिसे हम प्लाज्मिड कह रहे हैं वो क्रिटिकली इंपॉर्टेंट है। किसके लिए? Bacteria के लिए। जो bacteria होता है वो प्लाज्मिड डीएनए के थ्रू खुद को एंटीबायोटिक्स से बचाने की वहां पे क्या करता है, कोशिश करता है। ऑलराइट, now see <coughs> No organelles like ones in a eukaryote are found in the prokaryote except for the ribosomes. देखिए जैसे हमने पिछले lecture में देख लिया है कि मेम्ब्रेन बाउंड जो ऑर्गेनल्स है, मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल जो है वो देखने को नहीं मिलते हैं Prokaryotic Cell में। बस राइबोसोम जो है वो दोनों तरफ कॉमन है, राइबोसोम यूकैरियोटिक सेल में भी होते हैं और Prokaryotic Cell में भी होते हैं। जैसे आप यहाँ देख पा रहे हो Prokaryotic Cell में यहाँ पे Ribosomes प्रेजेंट है, they are also present in the cytoplasm along with the all other material. Okay, और जैसे यहाँ पे भी देख रहे हो कि cytoplasm में जो है वो Ribosomes प्रेजेंट है, तो Ribosomes कॉमन है both in prokaryotes as well as in the eukaryotes. See prokaryotes have something unique in the form of inclusion. देखिए जो prokaryotes होते हैं उनके पास कुछ यूनिक बॉडीज होती है जिनको बोला जाता है Inclusion Bodies, right? See, a specialized undifferentiated form of a cell membrane called the mesosome is a characteristic of prokaryotes. They are essentially the infoldings of the cell membrane. देखिए मेसोसोम एक ऐसा स्ट्रक्चर है कि जो सिर्फ prokaryotes में पाया जाता है, वो यूकैरियोट्स में पाया नहीं जाता। अब ये Mesosomes क्या है? These are nothing but the inner foldings of the plasma membrane. आप इस डायग्राम में देखिए, यहाँ पे ये Plasma membrane आपको दिखाई दे रही होंगी। ये जो Plasma membrane है वो अंदर आके इस तरह से फोल्ड हो जाती है और जैसे ही फोल्ड हो जाती है वो और फोल्डिंग्स में चली जाती है और आप देख रहे हो कि जैसे इतना बड़ा स्ट्रक्चर वो वहां पे बना लेती है Plasma membrane, जो मॉडिफिकेशन है Plasma membrane का। और ये जो टोटल मॉडिफिकेशन है इसको बोला जाता है मेसोसोम। ओके, तो ये जो मेसोसोम है ये मॉडिफिकेशन है Cell membrane का और ये यूनिक होता है टू द prokaryotes ओनली, मतलब ये सिर्फ prokaryotes के पास ही होता है। ओके, तो mesosomes is a typical characteristics of prokaryote, typical characteristic of prokaryotes which are nothing but the infoldings of the plasma membrane. ये Plasma membrane की इनफोल्डिंग होती है। ओके, तो ये bacteria में बहुत बार देखा जाता है। जो डायग्राम में आप देख रहे हो ये बैक्टीरियल मेसोसोम ही आप देख रहे हो। तो अगर आपसे पूछा जाए एग्जामिनेशन में, अगर यूपीएससी मेंस एग्जामिनेशन में एक क्वेश्चन होगा कि Mesosomes को डिफाइन कीजिए, तो आपको क्विकली याद आना चाहिए कि Mesosomes जो होते हैं these are nothing but the modification of plasma membrane of the prokaryotes. जो prokaryotes होते हैं उनकी जो Plasma membrane होती है उसके मॉडिफिकेशन को हम क्या कहते हैं, मेसोसोम कहते हैं। ऑलराइट, तो mesosomes are nothing but the infoldings, और ये आउटफोल्डिंग नहीं है, ये इनफोल्डिंग है, मतलब सेल के अंदर ही इनफोल्ड हो रहा है, तो इसलिए उसको Plasma membrane की इनफोल्डिंग्स बोलते हैं और इस स्ट्रक्चर को कलेक्टिवली क्या बोलते हैं, mesosomes. Alright, now see, most of the prokaryotes are particularly the bacterial cells have chemically complex cell envelope. देखिए जो Bacterial Cell होती है जो prokaryotes में आते हैं, इन Bacterial Cell में एक खास बात होती है कि उनके पास एक पर्टिकुलर Cell envelope होता है। ओके, ये जो Cell envelope होता है ये उनको प्रोटेक्ट करता है हर इन्वायरमेंटल कंडीशन में, एक्चुअली इसका प्रोटेक्टिव फंक्शन है। ओके, तो ये जो Cell envelope यहाँ पे Bacterial Cell में प्रेजेंट होता है, एक्चुअली वो तीन लेयर से बना होता है, थ्री लेयर का वो होता है। जैसे कि देखिए, Uh, the cell envelope consists of a tightly bound three-layered structure. जो पहला outermost होता है, it's called glycocalyx, the middle one is called cell wall and the inner one is called as the plasma membrane. तो जो Cell envelope होता है Bacterial Cell में वो uh, तीन लेयर से बना है। जो सबसे बाहर वाली लेयर है it's called Glycocalyx. Okay, उसके बाद जो उससे अंदर वाली जो लेयर है it's called the cell wall, और उसके बाद inner to the cell wall is present the plasma membrane.
ओके, तो Glycocalyx, cell wall, Plasma membrane, इन तीनों को मिला के यहाँ पे क्या बन रहा है, Cell envelope बन रहा है। तो जो Bacterial Cell होती है, अगर आप कंसिडर करो इस तरह से, अगर ये Bacterial Cell है तो अंदर से ये Plasma membrane है। Plasma membrane के बाद यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे आएगा Cell wall, और Cell wall के बाद यहाँ पे क्या आएगा, Glycocalyx. तो आप बोल सकते हो कि सबसे जो ये बाहर वाली लेयर है ये क्या है, Glycocalyx है। उसके बाद जो मिडल लेयर है it's called the cell wall, और उसके बाद जो इनर लेयर है that is called the Plasma membrane. Okay, जो लास्ट वाली है वो क्या है, Plasma membrane है। तो इन तीनों को मिला के क्या बना है, Cell envelope बना है। ओके, तो जो Cell, Cell envelope होता है Prokaryotic Cell में वो तीन लेयर से बना होता है। दी Glycocalyx जो सबसे बाहर वाली लेयर है which is the most outer most layer, then cell wall वो Cell wall में होती है, और उसके बाद जो सबसे इनर मोस्ट होती है वो Plasma membrane होती है। और इस Glycocalyx, Cell wall और Plasma membrane से क्या बनी है, वहां पे Cell envelope बना है Bacterial Cell में। Alright, now see, all through each layer of the envelope performs the distinct function, they act together as a single protective unit. देखिए हर किसी का वहां पे अपना फंक्शन, जैसे आप जानते हो कि Glycocalyx यूनिक है बड़ा केमिकल कंपोजिशन में, तो उसका अपना फंक्शन है। Cell wall जो होता है, जैसे आप जानते हो कि हर ऑर्गेनिज्म में Cell wall कैसे फंक्शन करता है। उसके बाद जो Plasma membrane है जो सिलेक्टिवली परमिएबल होती है, इसका भी अपने खुद के जो ये है टिपिकल फंक्शंस है। ओके, लेकिन खुद के सबके अलग-अलग फंक्शन होने के बावजूद ये तीनों एक सिंगल प्रोटेक्टिव यूनिट की तरह काम करते हैं bacteria में। मतलब ये प्रोटेक्शन देने का इनका कॉमन वर्क है, चाहे वो Glycocalyx हो, Cell wall हो या फिर वो Plasma membrane हो, तीनों मिला के यहाँ पे वो क्या करते हैं, यहाँ पे वो प्रोटेक्शन का ही काम करते हैं and they act as a single unit. Okay, single protective unit की तरह वो यहाँ पे Bacterial Cell में क्या करते हैं, काम करते हैं। देखिए जब भी Bacterial Cell के बारे में आप कैरेक्टरिस्टिक पढ़ रहे हो तो इसका मतलब आप प्रोकैरियोट, Prokaryotic Cell के बारे में आप वहां पे इंफॉर्मेशन, अ, कलेक्ट कर रहे हो, और यही इंफॉर्मेशन बाद में यूपीएससी मेंस एग्जामिनेशन में आप लिख सकते हो क्लियरली। ओके, तो ये जरूरी है कि प्रोकैरियोट के, प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म के बारे में आपके पास मैक्सिमम पॉइंट हो, ताकि आज जब भी मेंस एग्जामिनेशन वहां लिखना हो तो वहां पे पॉइंट्स की कमी ना रहे। ओके, तो इस तरह से आपको ये सब कुछ याद रहना, याद रखना है कि सिंगल प्रोटेक्टिव यूनिट की तरह यहाँ पे काम करता है Cell envelope, जो मैं, जो बना होता है तीन लेयर से, पहला है glycocalyx, then the cell wall and then there is a plasma membrane. Alright, then the bacteria can be classified into the two groups. दो ग्रुप्स में bacteria को क्या किया जाता है, क्लासिफाई किया जा सकता है on the basis of differences in the cell envelope and their response to the staining procedure developed by the Gram. देखिए bacteria जो होते हैं उनको gram positive bacteria भी हम बोल सकते हैं और gram negative bacteria भी बोल सकते हैं। जो gram positive bacteria है वो डिफरेंट है then the gram negative bacteria, और इन दोनों को हमने क्लासीफाई किया है on the basis of two criteria. जो पहला क्राइटेरिया ये है कि उनके Cell envelope जो है वो एक दूसरे से डिफरेंट है। ओके, और जो दूसरा क्राइटेरिया ये है कि ग्राम, अ, प्रोसीजर जो डेवलप की थी ग्राम साइंटिस्ट ने, जो एक स्टेनिंग प्रोसीजर उन्होंने दी थी, वो जो स्टेन है वो bacteria लेता है कि नहीं लेता है। ओके, तो in depending upon these two factors वहां पे क्या हुआ है, जो ये है bacteria को हम क्लासीफाई कर सकते हैं into the gram positive bacteria into the and into the gram negative bacteria. तो जो gram positive bacteria होते हैं वो ऐसे bacteria होते हैं that take up the gram stain, while the gram negative bacteria वो होते हैं जो ग्राम स्टेन नहीं लेते। तो जहां पे ग्राम स्टेन अप्लाई नहीं होती है तो उसको बोला जाता है gram negative bacteria, और जहां पे ग्राम स्टेन एक्सेप्ट होती है या फिर अप्लाई होती है उस bacteria पे उसको बोला जाता है gram positive bacteria. तो bacteria को हम दो क्लासेस में डिवाइड कर सकते हैं। First is gram positive bacteria and second is gram negative bacteria. ये क्लासेस हमने दो क्राइटेरिया लेके बनाए हैं। पहला ये है कि उनकी केमिकल कंपोजिशन में चेंज है उनके Cell envelope के, और दूसरा वो ग्राम स्टेनिंग को रिस्पॉन्ड करते हैं कि नहीं करते हैं। तो अगर ग्राम स्टेनिंग को रिस्पॉन्ड करते हैं तो that is called the gram positive bacteria, और अगर ग्राम स्टेनिंग को वो रिस्पॉन्ड नहीं करते हैं तो it is called the gram negative bacteria. Alright, now see the glycocalyx differ in composition and thickness among the different bacteria. जो Glycocalyx का जो लेयर होता है वो हर bacteria में एक जैसा नहीं होता है, वो डिफर करता है। Okay, see it could be a loose sheath. कभी कभी ये लूज शीथ की तरह होता है और तब उसे स्लाइम लेयर बोला जाता है उस लूज शीथ को। मतलब कोई अगर एक bacteria है और उसका सेल है और उसकी जो आउटर मोस्ट लेयर है सेल की Glycocalyx, अगर वो लूज शीथ के तौर पे वहां पे अरेंज है, ओके, लूज शीथ है तो तब उसको स्लाइम लेयर कहते हैं। लेकिन कुछ bacteria होते हैं जिसमें ये थिक होती है और टफ होती है, तब उसको कैप्सूल बोला जाता है। फॉर एग्जाम्पल कि ये, ये bacteria है और सबसे आउटर मोस्ट लेयर है Glycocalyx की है और ये बहुत थिक है और कैसी है, टफ है, तो इसको क्या बोला जाता है, कैप्सूल बोला जाता है। तो जब लूज शीथ होगी तब उसको बोलना है स्लाइम लेयर, और जब वो थिक और टफ लेयर होगी तब उसको क्या बोलना है, कैप्सूल बोलना है। Alright, now see the cell wall determines the shape of the cell and provide the strong structural support and prevent the bacterium from bursting. अब देखिए जैसे हमने Glycocalyx अभी देखा, Glycocalyx के इनर वाली लेयर कौन सी है आप जानते हो, it's called the cell wall. उसके बाद Glycocalyx के अंदर Cell wall है और Cell wall के अंदर क्या होती है, Plasma membrane होती है। तो Cell wall जो होती है ये Cell wall सेल का शेप डिटरमाइन करती है, क्योंकि ये जो Cell wall होती है ये रिजिड होती है और रिजिड होने के कारण ये जो bacteria है उसको एक डेफिनेट शेप देने का काम ये जो है ये Cell wall करती है। तो Cell wall का पहला फंक्शन ये है कि वो शेप प्रोवाइड करती है किसको, Bacterial Cell को शेप प्रोवाइड करती है। उसके बाद ये स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चरल सपोर्ट भी देती है। ओके, स्ट्रक्चरल सपोर्ट वहां पे स्ट्रॉन्ग होता है उस Bacterial Cell को। उसके बाद उसी Bacterial Cell को वो ब्रस्ट होने से बचाती है। ओके, तो ब्रस्ट कब होगा bacteria, जब उसका इनर कंटेंट जब प्रेशर की वजह से बाहर आ जाएगा। लेकिन प्रेशर की वजह से इनर कंटेंट बाहर क्यों नहीं आ पाता, क्योंकि सबसे बाहर जो लेयर है, जो मिडल लेयर है, that is called the cell wall, वो रिजिड होती है और उस सेल को डेफिनेट शेप में बनाए रखती है और सेल को कभी ब्रस्ट वहां पे वो होने नहीं देती। Alright, now see the plasma membrane is a semi permeable. तो जैसे कि पहला लेयर हमने देखा था वो था Glycocalyx का, राइट। जो सेकंड लेयर हमने देखा था वो था Cell wall का। अब जो थर्ड लेयर जो अब हम देख रहे हैं it is called the plasma membrane. Okay, तो ये जो Plasma membrane होती है सेमी परमेबल नेचर होती है। इसका मतलब क्या है कि वो कुछ मॉलिक्यूल्स को अलाउ करती है एंट्री और, और बाकी मॉलिक्यूल्स को डिनाई करती है। फॉर एग्जांपल ये सेल है और अंदर से यहाँ पे क्या है, Cell membrane है। ओके, बाहर से Glycocalyx है और बीच में Cell wall है। तो अगर किसी मॉलिक्यूल को अंदर एंट्री लेनी है तो यहाँ पे हो सकता है कि सेमी परमिएबल होने की वजह से वहां पे ये जो है Plasma membrane उसको एंट्री अलाउ ना करे, लेकिन किसी और अगर सब्सटेंस को एंट्री करनी है तो हो सकता है वो उसको सेल के अंदर एंट्री दे दे। ओके, तो यहाँ पे वो सेमी परमिएबल है, वो सिलेक्ट करती है कि किसको सेल के अंदर एंट्री देनी है और किसको सेल के अंदर एंट्री नहीं देनी है, और सेल, सेल के प्रोटेक्शन पॉइंट ऑफ व्यू ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, उसके साथ साथ ये इंटरेक्ट करती है आउटसाइड वर्ल्ड के, वर्ल्ड, वर्ल्ड के साथ। इसका मतलब क्या है, देखिए जो Plasma membrane होती है वो लिविंग मेम्ब्रेन होती है, और ये जो लिविंग मेम्ब्रेन होती है कॉन्स्टेंटली ये इंटरेक्ट करती रहती है आउटर वर्ल्ड के साथ कि किस टाइप के सब्सटेंसेस सेल के कांटेक्ट में आ रहे हैं, और उसके बाद इन सब्सटेंस को सेल के अंदर अलाउ करना है कि नहीं करना है, ये सब कुछ डिसाइड कौन करता है, it is decided by the plasma membrane. Okay, this membrane is similar to structural to the eukaryotes. Eukaryotes में जैसे Plasma membrane होती है वैसे ही सेम Plasma membrane prokaryotes में भी होती है। तो अगर आ, कभी आपको सिमिलरिटी लिखनी हो prokaryotes और यूकैरियोट्स के बीच में, तो आप ये लिख सकते हो कि Plasma membrane जो होती है दोनों में उनका सिमिलर कंपोजिशन है, चाहे वो Plasma membrane प्रोकैरियोट की हो या फिर वो Plasma membrane यूकैरियोट की हो, दोनों तौर पे वो क्या है, वो एक जैसी हमें दिखाई देती है। ऑलराइट, नाउ सी, when the bacterial cell divides, the bacterial chromosome, a simple circle of DNA, replicates before the cell divides. देखिए जब बैक्टीरियल वहां पे सेल डिवाइड होने वाला होता है, समझ लीजिए bacteria का सेल है और यहाँ पे जैसे हमने कहा था कि वो डीएनए इधर ही पड़ा होता है cytoplasm में, राइट। तो ये जो डीएनए यहाँ होता है cytoplasm में, जब यहाँ पे डिवाइड हो रहा है, जब ये bacterial chromosome डिवाइड होने वाला होता है, तो ये bacterial chromosome पहले डिवाइड होता है, इससे पहले कि सेल डिवाइड हो। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे एक क्रोमोसोम था, लेकिन सेल अभी डिवाइड होने की बाकी है, लेकिन वहां पे दो क्रोमोसोम वहां पे तैयार हो गए। मतलब क्रोमोसोम जो bacterial chromosome है वो पहले डिवाइड हो जाता है सेल डिवाइड होने से पहले। Okay, same then see the two DNA molecule that result from the replication attached to the plasma membrane at a different points. उसके बाद क्या करती है, जो दो डीएनए मॉलिक्यूल यहाँ पे बन गए हैं, ये पहला डीएनए मॉलिक्यूल है और ये दूसरा डीएनए मॉलिक्यूल है। फॉर एग्जांपल ये Bacterial Cell है और ये Plasma membrane है। ओके, ये Plasma membrane है। तो ये दो डीएनए मॉलिक्यूल क्या करता है, एक यहाँ पे अटैच हो जाता है और दूसरा डीएनए यहाँ पे अटैच हो जाता है। मतलब दो डीएनए पहले, पहले वहां पे क्रोमोसोम डिवाइड होके एक क्रोमोसोम से दो क्रोमोसोम बने और दोनों क्रोमोसोम में दो डीएनए हो गए, और दोनों डीएनए अलग अलग पॉइंट पे Plasma membrane को क्या हो जाते हैं, अटैच हो जाते हैं, but at different points. Okay, ensuring that each daughter cell contain the one identical units of the DNA. फिर उसके बाद इसमें डिवाइडेशन होता है सेल में, और एक सेल से वहां पे दो सेल क्रिएट हो जाती है और दो सेल के पास एक एक अपना डीएनए होता है। तो ये इंश्योर करता है कि डी हर एक सेल के पास एक डॉटर डीएनए वहां पे पहुंचे। तो जब रेप्लिकेशन हो रहा है Bacterial Cell में तो क्या होता है कि जब वहां पे एक single chromosome है, एक सिंगल सर्कुलर क्रोमोसोम है, वो पहले डिवाइड हो जाता है इससे पहले कि सेल डिवाइड हो। फिर वहां पे दो क्रोमोसोम बन जाते हैं, तो ये जो दोनों क्रोमोसोम है वो डिफरेंट जगह पे Plasma membrane को अटैच हो जाते हैं और फिर बीच में से वहां पे सेल डिवाइड होती है। इसीलिए हर जो दो सेल बनती है हर एक सेल के पास अपना जो है वो इंडिविजुअल डीएनए वहां पे होता है। Now see the specialized membranous structure called mesosomes, which are formed by the extensions of the plasma membrane into the cell. These extensions uh, are in the form of vesicles, tubules and lamellae. देखिए ये पॉइंट हमने पहले भी देखा था कि Plasma membrane का इनफोल्डिंग होके वहां पे एक स्ट्रक्चर तैयार होता है जिसको बोला जाता है मेसोसोम। यहाँ पे आपको बैक्टीरियल मेसोसोम दिखाई दे रहा है और ये जो मेसोसोम होता है ये वेसिकल के फॉर्म में भी हो सकता है। देखिए ये यहाँ पे आपको एक कंप्लीट वेसिकल यहाँ पे ऐसे दिख रही है, ये वेसिकल के फॉर्म में हो सकता है। उसके बाद ये आपको ट्यूब्यूल के फॉर्म में भी हो सकता है और उसके बाद ये लैमेली के फॉर्म में भी हो सकता है कि कॉन्स्टेंटली ट्विस्ट होता रहेगा इस प्रकार।
ओके, तो ये तीनों फॉर्म में आ सकता है। पहला जो इसका फॉर्म होता है वो वेसिकल की तरह होता है, दूसरा फॉर्म ये ट्यूब्यूल्स की तरह होता है, तीसरा फॉर्म इनका लैमेली की तरह होता है। मतलब जो bacteria में जो Plasma membrane जो मॉडिफाई होती है इनटू द मेसोसोम, ये मेसोसोम तीन फॉर्म में आते हैं। ओके, जो पहला फॉर्म है वो वेसिकल की तरह है, ये वेसिकल इस तरह से होती है। उसके बाद सेकंड जो होते हैं ट्यूब्यूल्स होते हैं, ये इस शेप के होते हैं, और उसके बाद लैमेली के जैसे भी ये होते हैं जो इस प्रकार की लैमेली ये क्रिएट कर सकते हैं। तो ये तीनों फॉर्म में यहाँ पे Mesosomes यहाँ पे हो सकते हैं, राइट। नाउ सी, ये जो मेसोसोम होते हैं इनका फंक्शन क्या है Bacterial Cell में या फिर Prokaryotic Cell में ये मेसोसोम क्या फंक्शन करते हैं? क्योंकि ये जो मेसोसोम होते हैं ये टिपिकल कैरेक्टरिस्टिक है प्रोकैरियोट्स का, वो यूकैरियोट में हमें देखने को नहीं मिलते, तो जरूर कुछ ना कुछ फंक्शन ये प्रोकैरियोट में परफॉर्म करते होंगे, राइट। नाउ सी, फंक्शन वो क्या परफॉर्म करते हैं, they help in the cell wall formation, वो Cell wall formation में मदद करते हैं। उसके बाद वो डीएनए रेप्लिकेशन और उसके डिस्ट्रीब्यूशन में भी मदद करते हैं। They also helps in respiration. देखिए यहाँ पे क्या होता है कि Bacterial Cell में जो होता है उसमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता है। ओके, माइटोकॉन्ड्रिया ना होने की वजह से जो रेस्पिरेशन का प्रोसेस होता है वो होता है Plasma membrane पे। जितनी भी रेस्पिरेटरी एक्टिविटीज होती है प्रोकैरियोट्स में वो कहाँ पे होती है, Plasma membrane पे होती है। अब Plasma membrane में सारी रेस्पिरेटरी एक्टिविटीज हो रही है, इसकी वजह से क्या होता है कि ये जो Plasma membrane का एक्सटेंशन है या फिर मॉडिफिकेशन है जिसे हम मेसोसोम कहते हैं, ये Mesosomes में ही वो रेस्पिरेटरी एक्टिविटीज यहाँ पे हो रही होती है। ओके, उसके बाद सिक्रेशन प्रोसेस में भी वो मदद करता है, सरफेस भी इंक्रीज, सरफेस एरिया भी इंक्रीज करता है Plasma membrane का, जिस वजह से एंजाइमेटिक कंटेंट भी वहां पे बढ़ सकता है। देखिए Plasma membrane अगर यहाँ से सीधे सीधे ऐसे कनेक्टेड होती है तो उसका जो सरफेस एरिया होता है वो लिमिटेड होता, लेकिन ये इनफोल्डिंग जो हुई है Plasma membrane में जिस वजह से मेसो, मेसोसोम बने हैं, उस वजह से जो सरफेस एरिया जो है वो लार्जली बढ़ गया है इस, सॉरी Plasma membrane का। तो सरफेस एरिया बढ़ने की वजह से अब यहाँ पे ज्यादा एंजाइम्स यहाँ पे हो सकते हैं और ये सारा रेस्पिरेटरी जो फंक्शन है यहाँ पे वो कैरी आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे वैरायटी ऑफ रीजंस है कि क्यों मेसोसोम जो होते हैं वो bacteria के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि वो वेरियस फंक्शन वहां पे परफॉर्म करते हैं, लाइक Cell wall को फॉर्म करना, डीएनए रेप्लिकेशन करना, उसका डिस्ट्रीब्यूशन करना, रेस्पिरेशन की प्रोसेस को कैरी आउट करना, सिक्रेशन करना, या सरफेस एरिया बढ़ाना और एंजाइमेटिक एक्टिविटी कंटेंट भी वहां पे बढ़ सकता है उसकी वजह से। तो Mesosomes आर क्रिटिकली इंपॉर्टेंट होते हैं from the bacterial point of view. Alright, now see in uh, some uh, prokaryotes जैसे cyanobacteria हो गए, there is other membranous extension of the uh, into the cytoplasm called as the chromatophores which contain pigments. देखिए अब अगर uh, हम cyanobacteria की बात करें, नॉर्मल bacteria छोड़ के अगर हम uh, cyanobacteria की बात करें तो वहां पे भी मेम्ब्रेनस एक्सटेंशन होते हैं, जैसे Mesosomes होते हैं नॉर्मल bacteria में, वहां पे भी ये एक्सटेंशन होते हैं, लेकिन इस एक्सटेंशन में एक इंपॉर्टेंट डिफरेंस है। उसमें डिफरेंस ये है कि वहां पे एक्सटेंशन के साथ साथ वहां पे पिगमेंट्स भी प्रेजेंट होते हैं। ओके, तो पिगमेंट्स प्रेजेंट होने के कारण उनको क्रोमेटोफोर्स बोला जाता है। आप समझते हो क्रोमा मतलब कलर होता है, ओके, और पिगमेंट जो होते हैं ये कलरफुल होते हैं। तो पिगमेंट्स वहां प्रेजेंट होने की वजह से वहां वो स्ट्रक्चर्स को क्रोमेटोफोर्स बोला जाता है, Mesosomes नहीं बोला जाता। तो जब bacteria में सेल का Plasma membrane का मॉडिफिकेशन होगा तब उसे क्या कहते हैं, Mesosomes कहते हैं। लेकिन अगर cyanobacteria में अगर Plasma membrane का मॉडिफिकेशन अगर वहां पे हो रहा है तब उसे क्रोमेटोफोर्स बोलते हैं। ये आपको क्रिटिकली याद रखना है क्योंकि ये एमसीक्यूज में भी आपसे पूछा जा सकता है कि क्रोमेटोफोर्स कहाँ पे मिलते हैं और जो Mesosomes होते हैं वो कहाँ पे मिलते हैं। जो Botany एंट्रेंस एग्जामिनेशन का अगर कोई प्रिपरेशन कर रहा है तो उसके लिए पॉइंट क्रिटिकली इंपॉर्टेंट होगा। उसके साथ साथ मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर आप ये वीडियो लेक्चर देख रहे हो और जो कंटेंट जो है वो स्क्रीन पे फ्लैश हो रहा है तो ये जो कंटेंट है आप वीडियो को पॉज करके है ना थोड़ा नोट डाउन कर लिया कीजिए कि इसके साथ साथ आपके पास क्या है, फिर क्या बढ़ेगा, एक नोट्स बढ़ेगी और नोट्स बन, जो बनेगी वो आपके हैंड रिटन नोट्स होगी। हैंड रिटन नोट्स का फायदा ये होता है कि जब आप लिखते हो तो एक बार आपको ये आदत हो जाती है कि ऐसे वर्ड्स लिखने की, तो जब यूपीएससी मेंस आप लिखोगे तो उस वक्त कोई परेशानी नहीं आनी चाहिए ये सब कुछ आंसर लिखने में। ओके, तो मैं स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा कि आप ये जो कंटेंट आता है स्क्रीन पे उसे आप नोट डाउन किया कीजिए। Alright, the bacterial cells may be motile, वो मोटाइल भी हो सकते हैं और वो नॉन मोटाइल भी हो सकते हैं। अगर वो मोटाइल है they have the filamentous extension called as the flagella. देखिए वो मोटाइल भी हो सकते हैं और नॉन मोटाइल भी हो सकते हैं, जैसे हमने कहा। तो मोटाइल जब होते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि उनके पास लोकोमोशन का पावर होता है, मतलब एक जगह से दूसरी जगह वो ट्रैवल कर सकते हैं। लेकिन जब नॉन मोटाइल होते हैं तो उनके पास लोकोमोशन का पावर नहीं होता है। लेकिन जब मोटाइल होते हैं और उनके पास लोकोमोशन का पावर होता है तो ये पावर उनके पास आता है due to the presence of flagella. जैसे यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ये जो सेल है Bacterial Cell, और इस Bacterial Cell से देखिए यहाँ पे ये एक्सटेंशन हो रहा है, ये जो ये जो स्ट्रक्चर है इसको बोला जाता है फ्लैजेलम। देखिए बिल्कुल सेल से यहाँ से शुरू हुआ है और लॉन्ग यहाँ तक वो एक्सटेंड हो रहा है। और ये जो Flagella है जिसका सिंगुलर फ्लैजेलम है, ये फ्लैजेलम हेल्प करता है Bacterial Cell को मूवमेंट करने में। ओके, ये मूवमेंट कर सकता है एक जगह से दूसरी जगह। ओके, ये मूवमेंट्स की वजह से ये लोकोमोटरी पावर उसमें आती है और ये लोकोमोशन के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है, फ्लैजेलम है। ओके, तो Flagella जो स्ट्रक्चर होता है वो प्रोकैरियोट्स में इसलिए होता है ताकि वो कुछ मूवमेंट्स वहां पे कर सके। ओके, इट्स मूवमेंट्स के लिए वो वहां पे प्रेजेंट होता है। अब ये जो फ्लैजेलम होता है ये तीन स्ट्रक्चर में प्रेजेंट होता है। ओके, देखिए the bacteria shows the range of number of and arrangement of flagella. उनमें से एक ऐसी the flagellum is compose of filament, hook and basal body. देखिए जो फ्लैजेलम होता है उसमें तीन पार्ट्स होते हैं। यहाँ पे देखिए मैग्नीफाई करके ये पिक्चर दिया गया है। यहाँ पे जो सबसे अंदर वाला जो एरिया होता है इसको बोला जाता है बेसल बॉडी। ओके, मतलब जो फ्लैजेलम का सबसे अंदर वाला एरिया होता है जो Bacterial Cell के अंदर होता है उसको बोला जाता है बेसल बॉडी। उसके बाद जहां से वो बाहर निकल रहा है उस एरिया को बोला जाता है हुक। ओके, और उसके बाद जो एक्सटेंड कर रहा है आगे उसको बोला जाता है फिलामेंट। ओके, मतलब जो लॉन्ग एक्सटेंशन है यहाँ तक बाहर तक उसको क्या बोला जाता है, फिलामेंट। तो तीन पार्ट्स में यहाँ पे क्या है, Flagella है। Flagella का जो स्ट्रक्चर है वो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। जो पहला पार्ट है वो है बेसल बॉडी, जो बिल्कुल सेल के अंदर होता है, Bacterial Cell के अंदर होता है। उसके बाद जैसे ही बाहर निकलता है जहां से वो ऐसे ट्विस्ट होता है उस एरिया को बोला जाता है हुक। और उसके बाद जो लॉन्ग फिलामेंट आगे होता है, जो लॉन्ग एरिया आगे होता है उसको बोला जाता है फिलामेंट। ओके, तो आप समझ सकते हो इससे कि the filament is the longest portion and extend from the cell surface to the outside. तो यहाँ पे जो फिलामेंट है वो सबसे लॉन्गेस्ट होता है, सबसे बाहर आता है। जैसे इस डायग्राम में भी आपने देखा कि किस तरह से वो बाहर तक एक्सटेंड कर रहा था। ओके, आउटर एरिया में वो एक्सटेंड करता है और जो फिलामेंट है वो तीनों में से सबसे लॉन्गेस्ट समझा जाता है in the flagella. Okay, so flagella is made up of the three structure, filament, hook and basal body. Out of that filament is the longest structure. Alright, Now see besides flagella, अगर Flagella को छोड़ दिया जाए तो उसके साथ साथ Pilli और Fimbriae नाम के स्ट्रक्चर्स भी जो है वो Bacterial Cell में देखे जाते हैं। तो ये जो Pilli, Pilli और फिम्ब्रीज होते हैं उनका अलग स्ट्रक्चर है, okay, they do not play major role in the motility, मतलब वो मोटिलिटी के काम में नहीं आते, वो लोकोमोशन के काम में नहीं आते, ओके, लेकिन वो किसी और काम में आते हैं। जैसे आपको यहाँ दिखाई दे रहा होगा ये पिलस, ओके, ये Pilli है यहाँ पे, और यहाँ पे आपको Fimbriae दिखाई दे रही होगी। देखिए कैसे Fimbriae बाहर निकल रही है यहाँ से, हर जगह से। तो वहां पे फ्लैजेलम के साथ साथ Pilli और Fimbriae भी स्ट्रक्चर्स होते हैं, लेकिन वो लोकोमोशन में मदद नहीं करते। तो एक्चुअल में उसका मोटिलिटी अगर वो ये नहीं है, एम नहीं है, तो उसका एम क्या है? देखिए, the pili are the elongated tubular structures made of the special proteins, while the fimbriae are the small bristle like uh, fibers sprouting out of the cell. जो Pilli होते हैं वो elongated tubular structures होते हैं। जैसे देखिए यहाँ से ये निकल रहा है, ये elongated structure है और ट्यूबुलर, ट्यूबुल की तरह है, ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है जो Bacterial Cell सरफेस से बाहर निकल रहा है। व्हाइल जो Fimbriae होते हैं, ये जो Fimbriae है ये स्मॉल ब्रिसल लाइक सब्सटेंसेस होते हैं। देखिए ब्रिसल की तरह ये बाहर निकल रहे हैं और स्प्राउट हो रहे हैं बाहर, जैसे सीड की कैसे स्प्राउटिंग होती है वैसे हर जगह से ये स्प्राउट होकर बाहर निकल रहे हैं, ओके। तो इसमें से जो ये Fimbriae है, see in some bacteria they known to help to attach to the bacteria to the rocks in the stems and also to the host tissue. अगर होस्ट टिश्यू को अटैच होना है या फिर अगर स्टेम्स के अंदर कोई रॉक है, मतलब अगर वहां पे स्टेम बह रही है और बीच में अगर कोई रॉक आ रहा है, उस रॉक सरफेस पे स्टिक होने के लिए या फिर किसी होस्ट के टिश्यू पे स्टिक होने के लिए ये Fimbriae और Pilli काम में आते हैं। तो Fimbriae और Pilli का फंक्शन क्या है यहाँ पे? Fimbriae और Pilli ये दोनों क्या फंक्शन करते हैं कि किसी सरफेस एरिया को अगर अटैच होना है, मतलब फॉर एग्जांपल रॉक है या फिर होस्ट का कोई टिश्यू है, अगर वहां जाके अटैच होना है तो Pilli और Fimbriae यहाँ पे क्या होते हैं, काम में आते हैं। तो यहाँ पे फ्लैजिलम के साथ साथ और भी दो स्ट्रक्चर्स है which are called the pili and the fimbriae, both are work for the attachment to the host tissue और say for that matter to the rocks in the streams, okay. तो याद रखना ये डिफरेंट जो स्ट्रक्चर्स देखने को मिलते हैं हमें Prokaryotic Cell में। तो Prokaryotic Cell जब हम देख रहे हैं तो हमने देखा था कि वहां पे cytoplasm है, वहां पे naked डीएनए है, राइट। उसके बाद हमने देखा था कि वहां पे राइबोसोम भी है, राइट। Ribosomes के साथ साथ फिर हमने देखा प्ला, Plasmids भी है, फिर हमने कहा था Inclusion Bodies भी है, न्यूक्लियोइड है, Ribosomes है, cytoplasm है, Fimbriae भी देखा हमने, पाइलस भी देखा, फ्लैजेलम भी हमने देखा, राइट, कैप्सूल उसको कब कहना है वो भी देखा, Cell wall देखा और Plasma membrane देखा। तो इस तरह से हम एक एक स्ट्रक्चर जो है वो जो Prokaryotic Cell के अंदर प्रेजेंट होता है उसको हम डिटेल में यहाँ पे इलेबोरेट कर रहे हैं, ओके, ताकि आपको जब आंसर लिखना हो, ताकि आप सिलेक्टिवली उसमें से सिलेक्ट कर सके कि कौन सा कंटेंट लिखना है और कौन से कंटेंट को स्किप करना है। क्योंकि हमने देखा है कि जब भी यूपीएससी वहां पे क्वेश्चन पूछती है तो इन सारे कंटेंट में से कोई एक पर्टिकुलर वहां पे पूछ लिया जाता है, जैसे प्रोकैरियोटिक Ribosomes ऐसे पूछ लिया जाता है, तो फिर आपको प्रोकैरियोटिक Ribosomes के बारे में वहां पे डिटेलिंग देनी होती है। ऑलराइट, सी द Ribosomes देखते हैं अब Ribosomes क्या है। See the Svedberg is the most important measure of the to distinguish the ribosomes. देखिए राइबोसोम जब भी लिखते हैं तो आपने देखा होगा वो सेवेंटी एस राइबोसोम ऐसे लिखते हैं, एटी एस राइबोसोम लिखते हैं। तो ये जो एस होता है, this S stands for the Svedberg unit, क्योंकि ये जो स्वेडबर्ग ने ढूंढ निकाले थे इस वजह से ये स्वेडबर्ग्स ने ये डिस्टिंग्विश किए थे Ribosomes, इस वजह से उसको स्वेडबर्ग्स यूनिट बोला जाता है। और स्वेडबर्ग यूनिट वही मेजरमेंट है जिस वजह से हम Ribosomes को क्लासीफाई कर सकते हैं, क्योंकि आप जानते हो कि प्रोकैरियोट्स में और यूकैरियोट्स में राइबोसोम जो होते हैं वो डिफरेंट टाइप्स के आते हैं, और ये इसको हम डिफरेंट टाइप्स किसके बेसिस पे क्लासीफाई करते हैं, depending upon their Svedberg unit. Okay, कि 70 एस है कि 80 एस है, उसके बेसिस पे हम उसको क्या करते हैं, क्लासीफाई करते हैं। सी राइबोसोम जो होते हैं these are compose of two complex sub unit, दो कॉम्प्लेक्स सब यूनिट से बने होते हैं, each of which includes the ribosome rRNA and the protein component. देखिए जो Ribosomes होते हैं वो हमेशा दो सब यूनिट से बने होते हैं। ओके, एक स्मॉलर सब यूनिट होता है और एक लार्जर सब यूनिट होता है, तो दो सब यूनिट से ये हमेशा बने होते हैं। और ये जो राइबोसोम है इन एंड ऑल राइबोसोम, वो उसमें आर आर एन ए है, केमिकली वो R R N A plus protein से बना है। ओके, तो यहाँ पे राइबोसोमल आरएनए और प्रोटीन दोनों को मिला के यहाँ पे Ribosomes बनाए जाते हैं। तो Ribosomes का केमिकल स्ट्रक्चर के बारे में अगर आपको पॉइंट लिखना हो तो इसका आंसर ये है कि वो R R N A plus protein से बना है, that is ribosomal RNA plus proteins together they constitute the ribosomes. और राइबोसोम जो होते हैं वो हमेशा दो यूनिट में आते हैं। ओके, दो कॉम्प्लेक्स यूनिट से, जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा होगा ये जो पहला है ये पहला यूनिट है और यहाँ पे जो नीचे, नीचे है ये दूसरा सब यूनिट है। तो ये हमेशा दो सब यूनिट से बने होते हैं और केमिकली उनके बॉडी में आर आर एन ए होता है और प्रोटीन होता है। Alright, now see in prokaryotes the ribosomes are associated with the plasma membrane of the cell. देखिए जो Ribosomes होते हैं, जैसे हमने यूकैरियोट में देखा था पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि अगर वो यूकैरियोटिक सेल है तो यूकैरियोटिक सेल में राइबोसोम जो होता है वो cytoplasm में पड़ा हुआ होता है, उसके साथ साथ जो क्लोरोप्लास्ट होता है क्लोरोप्लास्ट के अंदर भी राइबोसोम होता है, उसके बाद जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी राइबोसोम होता है, और जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होते हैं उसके बॉडी के सरफेस के ऊपर Ribosomes प्रेजेंट होते हैं। इतना प्रेजेंस हमने यूकैरियोटिक सेल में देखा था कि Ribosomes कहाँ प्रेजेंट होते हैं। लेकिन अगर आपसे पूछ लिया जाए कि Prokaryotic Cell में राइबोसोम कहाँ प्रेजेंट होते हैं तो आंसर है वो Plasma membrane पे प्रेजेंट होते हैं। Okay, generally they are about fifteen nanometer to twenty nanometer, उनका जो साइज है वो 15 से 20 नैनोमीटर का होता है। And they are made up of two sub units, जो थर्टी सब यूनिट और फिफ्टी सब यूनिट, जो फिफ्टी एस सब यूनिट है प्लस थर्टी एस सब यूनिट वहां पे होता है, दोनों मिला के वहां पे सेवेंटी एस सब यूनिट होता है। देखिए आप बोलोगे कि थर्टी प्लस फिफ्टी प्लस थर्टी तो एटी एस हो रहा है, लेकिन ये इसी तरह का स्वेडबर्ग क्लासिफिकेशन है। फिफ्टी एस और थर्टी एस मिला के यहाँ पे क्या बनते हैं, सेवेंटी एस राइबोसोम बनते हैं। जैसे आपको यहाँ डायग्राम में दिखाई दे रहा है कि ये प्रोकैरियोटिक राइबोसोम है, जो पहला सब यूनिट है इट्स फिफ्टी एस सब यूनिट, दूसरा सब यूनिट जो है वो थर्टी एस सब यूनिट, और दोनों मिला के क्या बनाते हैं, सेवेंटी एस सब यूनिट बनाते हैं। तो जो प्रोकैरियोटिक Ribosomes होते हैं ये सेवेंटी एस टाइप होते हैं, और जो यूकैरियोटिक Ribosomes होते हैं जो यूकैरियोटिक सेल में देखने को मिलते हैं वो एटी एस राइबोसोम होते हैं। तो स्वेडबर्ग यूनिट के अकॉर्डिंग हम उसे क्या करते हैं, क्लासीफाई कर सकते हैं, right, which when present together uh, form the 70s prokaryotic ribosome. जब 50s uh, subunit और 30s subunit साथ में आएंगे तो वो 70s subunit का राइबो वहां पे ये बनाते हैं, राइबोसोम बनाते हैं, which is a typical prokaryotic ribosome. Okay, on the other hand eukaryotes में 80s ribosomes होते हैं। Okay, now see the ribosomes are the site of protein synthesis. ये प्रोटीन सिंथेसिस के साइट uh, होते हैं क्योंकि ribosomes are the protein factories of the cell, right. हम बोलते हैं कि राइबोसोम को क्या बोलते हैं कि प्रोटीन फैक्ट्रीज होते हैं वो सेल के।
Several ribosomes may attach to the single mRNA. अगर एक ही एमआरएनए को, एमआरएनए वो मैसेंजर आरएनए होता है जो डीएनए से मैसेज लेके आता है कि कौन से टाइप का प्रोटीन बनाना है, और जब ये एमआरएनए यहाँ पे आता है तो वहाँ पे वो सबसे पहले Ribosomes उसके साथ अटैच होते हैं, जो प्रोटीन सिंथेसिस में आपने जरूर पढ़ा होगा कि वहाँ पे ट्रांसलेशन और ट्रांसक्रिप्शन होता है उस वक्त, राइट। तो सिंगल एमआरएनए के साथ बहुत सारे राइबोसोम भी अटैच हो सकते हैं और तब उस स्ट्रक्चर को बोला जाता है पॉलीराइबोसोम्स या फिर पॉलीसोम्स। देखिए ये टर्म्स बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी यूपीएससी कहती है कि कमेंट कीजिए और नीचे सिर्फ एक टर्म दे देती है, इसका मतलब वहां पे ऐसा लिखा हो सकता है कि आप पॉलीसोम्स पे कमेंट कीजिए, ठीक है ना। तो पॉलीसोम सबसे पहले तो आपको याद आ जाना, आ जाना चाहिए कि ये Ribosomes होते हैं जो एक से ज्यादा Ribosomes जब किसको अटैच होते हैं एमआरएनए को, तब उसको क्या बोला जाता है पॉलीसोम्स, और उसी का अदर जो नाम है it is called polyribosomes. Okay, See, if the several ribosomes attached to the mRNA, then they are called as the polyribosomes or the polysomes. All right. Now these ribosomes or polysomes are translate the mRNA into the protein. जैसे कि हमने कहा कि फिर वो वहाँ पे प्रोटीन सिंथेसिस के काम में आते हैं, तो Ribosomes क्या कर देते हैं, ट्रांसलेट कर देते हैं mRNA को, और mRNA को जब ट्रांसलेट कर देते हैं तो यहाँ पे जो कुछ प्रोटीन का कोड वहाँ पे आया था वो रिस्पेक्टिव प्रोटीन वहाँ पे बन जाता है Prokaryotic Cell में। ऑलराइट, नाउ सी, उसके साथ साथ Inclusion Bodies भी वो प्रेजेंट होती है यूकैरियोटिक सेल में। अब देखिए रिजर्व मटेरियल जो होता है यूकैरियोटिक सेल में वो स्टोर्ड होता है cytoplasm में in the form of inclusion bodies. अब कंसिडर कीजिए ये cytoplasm है, ठीक है, यूकैरियोटिक सेल, Prokaryotic Cell का, और ये जो आपको बॉडीज दिख रही है ब्लू कलर की, ये Inclusion Bodies है, और इस Inclusion Bodies में फूड स्टोर रहता है। ओके, वो फूड को स्टोर करते हैं इन Inclusion Bodies में। तो वहां पे जो फूड रहता है, अगर आपको पूछा जाए कि Prokaryotic Cell में फूड कहाँ पे स्टोर होता है, तो वो Inclusion Bodies में स्टोर होता है। ओके, ये जो Inclusion Bodies होती है वो cytoplasm में पड़ी हुई रहती है और ये फूड मटेरियल को क्या करती है, स्टोर करती है। Okay, this are not not bound by the any membrane system and lie freely in the cytoplasm. Okay, तो ये जो कोई मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल नहीं है ये Inclusion Bodies, और ये cytoplasm में ही पड़े रहते हैं। जैसे हमने पहले से ही कहा था कि ये एक ही रूम होने की तरह है, cytoplasm में ही सब कुछ हो रहा है, तो cytoplasm में ही ये Inclusion Bodies पड़ी हुई रहती है और उसमें फॉस्फेट ग्रैन्यूल हो सकते हैं, साइनोफाइसिन ग्रैन्यूल हो सकते हैं और ग्लाइकोजन ग्रैन्यूल्स हो सकते हैं। मतलब फूड मटेरियल डिफरेंट टाइप का हो सकता है डिपेंडिंग अपॉन द प्रोकैरियोट, और ये सब कुछ Inclusion Bodies में स्टोर रहता है ताकि बाद में उसको कंज्यूम किया जा, जा सके as the energy source. Alright, now see, now इसके साथ साथ इंक्लूजन बॉडी के साथ वहां कुछ bacteria में गैस वैक्यूल भी देखे जाते हैं, found in some blue, green and purple bacteria and green photosynthetic bacteria. ये देखिए इस तरह की ग्रास गैस वैक्यूल जो स्पेशल स्ट्रक्चर है which is not found in the all prokaryotes. लेकिन ये जो blue-green algae है या फिर पर्पल और ग्रीन जो, सॉरी ब्लू ग्रीन जो prokaryotes होते हैं या फिर पर्पल ग्रीन जो फोटोसिंथेटिक bacteria होते हैं, इनमें गैस वैक्यूल स्पेशली पाए जाते हैं। Okay, so this is also a typical characteristic of the uh, prokaryotes, okay, which is the inclusion bodies and the glass vacuoles. Okay, तो ये सब कुछ था Prokaryotic Cell के बारे में। आई होप कि आपने बहुत कुछ अंडरस्टैंड किया होगा इस वीडियो लेक्चर में। ओके, तो इसलिए लाइक जरूर कीजिए, ओके, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए इस कंटेंट को, और अब तक अगर Botany Optional चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो Botany Optional channel for UPSC examination को सब्सक्राइब जरूर करें। ऑलराइट, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।